Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी AutoCad की सीरीज चल रही है और इस AutoCad की सीरीज के अंदर हम पढ़ रहे हैं मॉडिफाइड टूल्स के बारे में। और मॉडिफाइड टूल्स के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं Extend Tool को। यस, आज हम Extend Tool को डिस्कस करने वाले हैं। Extend टूल्स कहाँ पर वर्क किया जा सकता है, किस तरह से यूज किया जा सकता है, इसके बारे में हम वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, बेसिकली इसके नाम से पता चल रहा है एक्सटेंड। यस, एक्सटेंड का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को यहाँ पर एक्सटेंड करना है। बेसिकली बात की जाए यहाँ पर तो Extend Tool का यूज यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आप किसी भी लाइन को यहाँ पर एक्सटेंड करने के लिए यूज किया जा सकता है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखेंगे किस तरह से यूज किया जा सकता है। इसका जो शॉर्टकट कमांड है वो यहाँ पर है ई एक्स एंटर। यस, यहाँ पर आप जैसे ही ई एक्स एंटर करेंगे तो यहाँ पे Extend Tool वर्क करने लग जाएगा। देखिए, ये बेसिकली आपके पास जो वर्क करता है वो यहाँ पर ट्रिम कमांड की तरह ही यहाँ पर वर्क करता है। जैसे हमने ट्रिम कमांड के अंदर वर्क किया था, ट्रिम कमांड क्या कर रहा था आपके पास यहाँ पर किसी भी चीज को ट्रिम कर रहा था। यस, यहाँ पर क्या कर रहा था, किसी भी चीज को ट्रिम कर रहा था, मतलब उस चीज को वहां से हटा रहा था। लेकिन Extend command क्या करता है, उसी चीज को यहाँ पर वापस आता है, या फिर आप उसे कह सकते हैं Extend command. एक्सटेंड किसी भी लाइन को एक्सटेंड करने के लिए यहाँ पर यूज किया जा सकता है। तो चलते हैं AutoCad में और AutoCad के थ्रू समझते हैं कि यहाँ पर Extend command को किस तरह से यूज किया जा सकता है। तो चले AutoCad के अंदर। देखिए, AutoCad के अंदर हम आ चुके हैं और AutoCad के अंदर आने के बाद अब यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि Extend command हमें कहाँ पर देखने को मिलता है। तो देखिए, मॉडिफाइड टूल्स के अंदर आप जैसे ही ट्रिम कमांड के ऊपर थोड़ा सा क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास Extend command देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर Extend command क्लिक करते ही आप क्या करेगा, Extend command यहाँ पर इनेबल हो जाएगा और Extend command के पास यहाँ पर वर्क करना शुरू हो जाएगा। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा। अब जरा बात करते हैं Extend command कहाँ पे वर्क करता है। तो इसके लिए मैं एक छोटी सी ड्राइंग बना लेता हूँ और उस ड्राइंग के थ्रू समझते हैं कि Extend command किस तरह से वर्क करता है। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, एफ एट के थ्रू, मतलब मैंने ऑर्थो मोड के थ्रू यहाँ पे क्या करा है, एक लाइन को ड्रॉ कर दिया है। ओके, एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर ली है। ओके, एक और लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, दो लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर ली है। अच्छा, एक काम करते हैं और दो लाइनें और ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, एक लाइन ये ड्रॉ कर ली है। ओके, ऑफसेट कमांड को यूज कर रहे हैं यहाँ पर। ओके, डिस्टेंस को डाल देते हैं यहाँ पर टेन, एंटर किया है यहाँ पर, सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट किया है यहाँ पर, उसके बाद मल्टीपल के लिए एम एंटर कर दिया है। ओके, अब देखिए यहाँ पर ड्रॉ किया है हमने, दो लाइनें ड्रॉ कर दी है। ओके, एंटर। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर कि Extend command किस तरह से वर्क करता है, इसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया जाता है। देखिए यहाँ पर डिस्कस करें Extend command को किस तरह से वर्क किया जाता है। देखिए यहाँ पर चलते हैं Extend command के लिए। तो Extend command का जो शॉर्टकट कमांड है वो यहाँ पर क्या है, ई एक्स एंटर। तो बेसिकली मैं यहाँ पर ई एक्स एंटर करूंगा तो ई एक्स एंटर करते ही हमारे पास Extend command यहाँ पर इनेबल हो चुका। अब Extend command इनेबल होने के बाद अब जरा बात करते हैं यहाँ पर कि ऑप्शन में क्या क्या पूछा जा रहा है। तो देखिए कमांड विंडो को देखिए जरा गौर से। तो कमांड विंडो के अंदर पूछा जा रहा है सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट और ऑल सेलेक्ट। तो यहाँ पर आप किस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना चाहते हैं। बेसिकली देखिए यहाँ पर आपके पास क्या होता है, दो तरीके के ऑब्जेक्ट है। जरा देखिए यहाँ पर दो तरह के ऑब्जेक्ट कौन कौन से हैं। तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट आपके पास ये वाले हैं, सेकंड ऑब्जेक्ट क्या है, ये वाले। अब देखिए बेसिकली ये वर्क कहाँ करता है, तो ये वर्क आपके पास वहां करता है जब आपको किसी लाइन को यहाँ पर एक्सटेंड करना है। जैसे कि मैं बात करना चाहूंगा यहाँ पर।
कि यहाँ पर आपके पास क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइन है और कुछ वर्टिकल लाइन है, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, इस हॉरिजॉन्टल लाइन को वर्टिकल लाइन तक टच करना है। यस, इस हॉरिजॉन्टल लाइन को आपके पास क्या है, वर्टिकल लाइन तक टच करना है। तो एक तो तरीका है आप सबको उठाइए और यहाँ पर क्या कीजिए, आप ये कीजिए लाइन कमांड का यूज कीजिए और सबको ज्वाइन करते हुए रहिए, क्लियर। या फिर आप क्या कर सकते हैं, Extend Command का यूज करके आप सभी लाइन को एक साथ यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं उसके बारे में देखिए यहाँ पर। तो देखिए Extend Command के लिए ई एक्स एंटर किया यहाँ पर, ई एक्स एंटर करने के बाद सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट करना है। तो बेसिकली मैंने इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रखा है। एंटर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एंटर क्लिक कर दिया है। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर, देखिए क्या क्या ऑप्शन आ रहा है, जरा उसके बात करें यहाँ पर। तो फर्स्ट एक्सटेंड है यहाँ पर फर्नेस, दूसरा है क्रॉसिंग, तीसरा है प्रोजेक्ट, और चौथा है यहाँ पर एज, और उसके बाद क्या है अंडू। तो यहाँ पर बात की जाए, यहाँ पर देखिए आप क्या कर सकते हैं, इन सभी ऑप्शन को नहीं चूज करके आप किसी एक पर्टिकुलर लाइन को चूज कर लीजिए। यस, आप जिस लाइन को एक्सटेंड करना चाहते हैं वो लाइन आपके पास क्या हो जाएगी, एक्सटेंड हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए आप जैसे जैसे लाइन को चूज करते रहेंगे आपकी जो लाइन है वो यहाँ पर क्या हो रही है, एक्सटेंड होती हुई नजर आ रही है। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा। अच्छा देखिए कंट्रोल जेड करते हैं, यहाँ पर सारी लाइन को यहाँ से हटा देते हैं। एक काम करते हैं, यहाँ पर पूरी की पूरी बॉडी को सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर। तो जैसे ही यहाँ पे सेलेक्ट किया आपने सभी को, तो वो लाइन्स क्या हो गई, यहाँ पर एक्सटेंड हो गई है। और जो आपके पास यहाँ पर वर्टिकल लाइन थी उसके साथ जाके क्या हो रही है, टच हो चुकी है। क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा। अब जरा देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हमारे पास जो एक्स्ट्रा दो ऑप्शंस है उनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं कि हमारे पास जो एक्स्ट्रा दो ऑप्शंस है वो यहाँ पर किस तरह से यूज कर सकते हैं। तो देखिए बेसिकली मैं यहाँ पर ऑप्शंस तक जाने से पहले एक और चीज यहाँ पर समझाना चाहूंगा। जरा देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर Extend Command यूज कर रहा हूँ। Extend Command को यूज करने के बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट. तो यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस बार दोनों ऑब्जेक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद मैंने एंटर प्रेस किया यहाँ पर। अब जरा देखिए यहाँ पर मैं कर रहा हूँ वन बाय वन लाइन को यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो देख पाएंगे कि आपका जो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन थी, यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल लाइन थी वो फर्स्ट वर्टिकल लाइन के साथ ही यहाँ पर क्या हो रही है, एक्सटेंड हो रही है, ना कि उसके अगले लाइन के साथ एक्सटेंड हो रही है। तो आपको अगले लाइन के साथ एक्सटेंड करना है तो आपको वहां पर जाके क्या करना पड़ेगा, क्लिक करना पड़ेगा। लेकिन जब आपने इस लाइन को सेलेक्ट नहीं किया था तब वो लाइन आपकी और ज्यादा एक्सटेंड नहीं हो रही थी। देखिए किस तरह से नहीं हो रही थी उसके बारे में देखिए यहाँ पर। तो एक काम करते हैं, इन सभी को हटा देते हैं और के यहाँ पर Extend Command को यूज करते हैं। Extend Command को यूज करने के बाद देखिए मैंने केवल फर्स्ट बॉडी को ही सेलेक्ट किया। फर्स्ट बॉडी को सेलेक्ट करने के बाद अब देखिए मैंने इस लाइन को एक्सटेंड किया। यस, अब जरा देखिए इस लाइन को फिर से क्लिक करने की कोशिश कर रहा हूँ तो ये एक्सटेंड नहीं हो पा रही है, क्योंकि इसके बाद में आगे आपने जो बॉडी है, यस, जो आगे आपकी वर्टिकल लाइन है, आपने उसको सेलेक्ट नहीं किया है, और जब आपने उसको सेलेक्ट नहीं किया है तो वो उसके साथ क्या हो रहा है, एक्सटेंड नहीं हो पा रहा है। क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से Extend Command का यूज किया जा सकता है। अब चलते हैं हमारे जो आगे के जो ऑप्शन है Extend Command में, उन सभी को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। क्लियर? तो अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, कंट्रोल जेड कर देता हूँ ताकि आपके Extend Command रिमूव हो जाए। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर Extend Command के अंदर। तो Extend Command के अंदर आप देख पाएंगे कि हमारे पास जो आगे के ऑब्जेक्ट है उसके बारे में डिस्कस करें यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले ई एक्स एंटर किया यहाँ पर एक्सटेंड के लिए। अब यहाँ पर सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट करना है तो ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद मैंने एंटर प्रेस कर दिया। अब हमारे पास जो अगला ऑप्शन है यहाँ पर है फेंसिंग। यस, फेंसिंग का ऑप्शन का यूज करें तो यहाँ पर एफ एंटर कर रहा हूँ। यस, एफ एंटर करने के बाद अब जरा बात सुनिए यहाँ पर फेंसिंग क्या होती है। तो यहाँ पर बात की जाए फेंसिंग का यूज किया जाता है कि आप एक साथ मल्टीपल ऑब्जेक्ट को यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट करना चाहते हैं, बट कुछ ऑब्जेक्ट को छोड़ते हुए चढ़ना है, जैसे कि हमने इरेज कमांड के अंदर यूज किया था। तो बेसिकली हमने क्या किया है, एक रीजन क्रिएट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर जिस जिस लाइन के ऊपर मैं टच करते जा रहा हूँ, जिस जिस लाइन के ऊपर यहाँ पर टच करते हुए निकल रहे हैं, वो वो लाइन आपके पास क्या हो रही है, एक्सटेंड हो रही है। यस, देखिए ये वाली नीचे वाली लाइन एक्सटेंड क्यों नहीं हो रही है, क्योंकि यहाँ पर इसके आगे एक्सटेंड लाइन आपकी क्या है, जो वर्टिकल लाइन है वो यहाँ पर इसके आगे वर्टिकल लाइन नहीं है, तो इसलिए ये क्या हो रही है, लाइन एक्सटेंड नहीं हो पा रही है। क्लियर आपको समझ आ रहा होगा। उसके बाद एंटर प्रेस करने पर जो जो लाइन आपकी एक्सटेंड हो गई थी वो यहाँ पे लाइन क्या हो रही है, एक्सटेंड हो चुकी है। क्लियरली समझ में आ चुका होगा, बहुत सिंपल है यहाँ पर। अब चलते हैं वापस, देखिए हमारे पास जो अगला ऑप्शन है यहाँ पर वो है यहाँ पर क्रॉसिंग का। यस, क्रॉसिंग के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करें तो हमें यहाँ पर क्या प्रेस करना पड़ेगा, सी एंटर करना पड़ेगा। तो सी एंटर करते ही यहाँ पर क्या करा जाएगा, यहाँ पर यहाँ पे पूछेगा स्पेसिफाई फर्स्ट कॉर्नर, यहाँ पे हमें फर्स्ट कॉर्नर देना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, फर्स्ट कॉर्नर दे दिया है यहाँ पर। ओके, यहाँ पर बात करना है सेकंड कॉर्नर की, स्पेसिफाई सेकंड कॉर्नर। तो देखिए सेकंड कॉर्नर के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो सेकंड कॉर्नर पे क्लिक करने के बाद जरा देखिए यहाँ पर आपके जो पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर क्या हो गया है, एक्सटेंड हो चुका है। तो बेसिकली बात की जाए यहाँ पर आप डायरेक्टली यहाँ पर क्या करना चाहते हैं, सिलेक्शन करना चाहते हैं, डायरेक्टली सेलेक्ट करके आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक्सटेंड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर ये वर्क करने वाला है। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा। अच्छा, आप बात करते हैं यहाँ पर कि अगला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर कौन सा है। देखिए यहाँ पर अगले ऑप्शन के बारे में बात करें, यहाँ पर देखिए कंट्रोल जेड करके मैंने सबको हटा दिया। अब जरा अगले ऑप्शन को देखिए यहाँ पर, तो एक्सटेंड के लिए ई एक्स एंटर किया मैंने यहाँ पर। ओके, सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट को मैंने सेलेक्ट कर लिया है, एंटर प्रेस कर दिया यहाँ पर। अब बात करें प्रोजेक्ट की, तो प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे जब हम थ्री डी स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे या फिर जब हम आइसोमेरिक स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे, तो आइसोमेरिक स्ट्रक्चर के अंदर हम किस तरह से यहाँ पर आप एक्सटेंड कर सकते हैं उसके बारे में देखेंगे। अब जो हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है यहाँ पर एजेस। यस, एजेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए एजेस कमांड का यूज वहां पर किया जा सकता है जहां पर आपकी जो लाइन है वो एक्सटेंड तो होगी, बट यहाँ पर आपके पास क्या है, जो दूसरी लाइन है जिसे आप ऑब्जेक्ट लाइन बोल रहे थे वो यहाँ पर लेंथ पूरी नहीं है। जैसे कि यहाँ पर आप नीचे वाली दो लाइंस को देख पा रहे हैं, यस नीचे वाली दो लाइंस है, ये दोनों लाइंस आपकी क्या हो रही है, एक्सटेंड नहीं हो रही है। इसके पीछे का रीजन क्या है कि आपके पास जो वर्टिकल लाइन है वो यहाँ पर कंप्लीट नहीं है, लेकिन हम एजेस कमांड का यूज करके क्या कर सकते हैं, ये जो वर्टिकल लाइन है इसको एक इमेजिनरी एक्सटेंड लाइन बोल सकते हैं। यस, इसके थ्रू हम क्या करेंगे, एक इमेजिनरी एक्सटेंड लाइन मान सकते हैं, और फिर जहां पर ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हैं वहां पर ये लाइन हमारी क्या हो जाएगी, एक्सटेंड हो जाएगी। क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से हम यहाँ पर कहने वाले हैं। बेसिकली देखिए बात करना चाह रहा हूं यहाँ पर कि आप यहाँ पर क्या करेंगे, इमेजिनरी एक्सिस लाइन को मानेंगे, ठीक है। तो देखिए किस तरह से होता है, ई एंटर करना है मुझे, ई एंटर करने के बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है एक्सटेंड और नॉट एक्सटेंड। तो देखिए मैं करना चाहता हूँ एक्सटेंड, तो एक्सटेंड करेंगे यहाँ पर, सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट करा है यहाँ पर, और फिर से क्या क्या है, सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट. तो यहाँ पर बात की जा रही है, देखिए यहाँ पर हमने देखा कि हमारे पास यहाँ पर वर्टिकल जो लाइन थी वो यहाँ पर कंप्लीट नहीं थी, बट आपकी जो हॉरिजॉन्टल लाइन थी उन्होंने क्या माना कि वो जो आपकी वर्टिकल लाइन है वो एक इमेजिनरी लाइन है, कंप्लीटली एक इमेजिनरी लाइन है। उस इमेजिनरी लाइन के अक्रॉस उन्होंने क्या किया है, उसको क्या कर दिया है, आपके पास एक्सटेंड कर दिया है। क्लियरली समझ में आ गया। Extend command का बेसिकली जो यूजेस है आपका, वो किसी भी लाइन को आपको क्या करना है, एक्सटेंड करना है, तो वहां पर आपके लिए यूज आता है। क्लियर, ओके। अब जरा देखिए यहाँ पर आप क्या करने वाले हैं, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रखा है।
ई एक्स एंटर करता हूँ। ई एक्स एंटर करने के बाद ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, दोनों को ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रखा है। उसके बाद में मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर सारे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो देखिए सी एंटर कर रहा हूँ यहाँ पर, तो सी एंटर करने के बाद देखिए सारे लाइन्स हमारी क्या हो रही है, एक्सटेंड हो चुकी है। लेकिन नीचे वाली दो दोनों लाइन्स है वो पर्टिकुलरली एक एक्सटेंड हो चुकी है। क्यों हो रही है? क्योंकि वो पहले से एक्सटेंडेड थी, तो उनको हमारे पास नेक्स्ट एक्सटेंडेड लाइन की जरूरत थी, तो उनके लिए हमारे पास next extended line already provided है। तो उन्होंने क्या किया कि हमारी जो एक्सटेंडेड लाइन थी वो यहाँ पर अगली एक्सटेंडेड लाइन के साथ चली गई है। क्लियरली समझ आ चुका होगा। तो आप किसी भी लाइन को यदि हम ट्रिम करते हैं तो ट्रिम करने के बाद यदि आप उस लाइन को एक्सटेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर जो ऑप्शंस है वो सारे ट्रिम कमांड से रिलेटेड है। और रही बात प्रोजेक्ट की, तो जब हम थ्री डी डिस्कस करेंगे तो वहां पर हम डिस्कस कर पाएंगे कि प्रोजेक्ट कमांड किस तरह से यूज किया जा सकता है। क्लियर हो गया होगा यहाँ पर। तो अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.